रज़वी किताब घर, पेज नंबर छियालीस। फरमाने इलाही हैं, पर जिस किसी ने नाफरमानी की और दुनिया की ज़िंदगी को सब कुछ जाना, उसका ठिकाना जहन्नम है। और जो अपने रब को सामने खड़े रहने रहने मकान से डरा और अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोक दिया तो उसकी पनाहगाह उसकी पनाहगाह जहन्नम जन्नत है, उसकी पनाहगाह जन्नत है। जो इंसान अज़ाब इलाही से बचना चाहे और सवाब व रहमत का उम्मीदवार हो, उसे चाहिए कि दुनिया की मुसीबतों पर सब्र करे, अल्लाह की इबादत करता रहे और गुनाहों से बचता रहे। ज़हरुर रियाज़ में एक हदीस है कि जब जन्न जन्नती जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो उस फरिश्ते उनके सामने तरह तरह की नेमतें पेश करेंगे, उनके लिए फ़र्श बिछाएँगे, मेम मेंबर रखे रखे जाएँगे और उन्हें मुख्तलिफ़ किस्म के खाने और फल पेश किए जाएँगे। उस वक्त जन्नती हैरान बैठे होंगे। अल्लाह ताला फरमाए फरमाएँगे फरमाएगा, ऐ मेरे बंदो, हैरान क्यों हो? जन्नत तअज्जुब की जगह नहीं है। उस वक्त मोमिन अर्ज़ किया करेंगे करेंगे, बारे इलाही, तूने तूने एक वादा किया था जिसका वक्त आ पहुँचा है। तब फरिश्तों को हुक्म इलाही होगा कि इनके चेहरों से पर्दे उठा लो। फरिश्ते अर्ज़ करेंगे, यह तेरा दीदार कैसे करेंगे, हालाँकि हालाँकि यह गुनाहगार थे। उस वक्त फरमाने इलाही होगा, तुम हिजाब पर्दा उठा दो उठा दो। यह जिक्र करने वाले, सजदा करने वाले और मेरे खौफ से रोने वाले थे और मेरे दीदार के उम्मीदवार थे। उस वक्त पर्दे उठा दिए जाएँगे और जन्नती अल्लाह का दीदार होते होते ही सजदा में गिर जाएँगे। फरमाने इलाही होगा, सर उठा लो, यह जन जन्नत दारे अमल नहीं, दारे सजा बदला पाने का मकाम है। और वह अपने रब को बेखैफ बेकैफ देखेंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरे बंदो, तुम पर सलामती हो, मैं तुमसे राज़ी हूँ, क्या तुम मुझसे राज़ी हो? जन्नती अर्ज़ करेंगे, ऐ हमारे रब, हम कैसे राज़ी नहीं होंगे, हालांकि तूने हमें वह अहमतें, वह नेमतें दी जिनको ना किसी आँख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना ही किसी दिल में उनका तसव्वुर गुजरा है, तसव्वुर गुजरा। और यह यही उस फरमान इलाही का मकसूद है कि अल्लाह उनसे राज़ी हुआ और वह अल्लाह से राज़ी हुए।